नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
कोरोना के नए वेरिएंट बीएफ सात को लेकर अलर्ट पर Jharkhand सरकार। कोरोना के नए वेरिएंट बीएफ सात की उड़ीसा में पुष्टि होने के बाद Jharkhand सरकार अलर्ट हो गई है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने इसको लेकर सभी डीसी को विस्तृत दिशा निर्देश दिया। उन्होंने कहा है कि हर हाल में सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का इस्तेमाल सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया। वहीं थ्री टी पर जोर दिया है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव ने टेस्ट, ट्रैक, ट्रीट, टीकाकरण के साथ कोविड उपयुक्त व्यवहार की पांच आयामी रणनीति पर ध्यान बनाए रखने और मजबूत करने की हिदायत दी है। साथ ही मास्क व सोशल डिस्टेंसिंग का पालन सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया। उन्होंने जिला control room, oxygen task force को सक्रिय करने का भी निर्देश दिया है। Jharkhand में इसी हफ्ते से थोक में शराब बेचेगी सरकार। राज्य में अब सरकार का उपक्रम Jharkhand state beverage corporation limited भी शराब का थोक कारोबार करेगा। इसके लिए टेंडर फाइनल कर लिया गया है। उत्पाद आयुक्त ने इसे लेकर शनिवार को आपूर्तिकर्ताओं के साथ बैठक की। बैठक में शराब आपूर्ति की तैयारी को लेकर दिशा निर्देश दिए गए। बताया गया है कि जेएसबीसीएल इसी सप्ताह से बाजार में शराब उपलब्ध कराने लगेगा। उम्मीद की जा रही है कि जेएसबीसीएल द्वारा आपूर्ति शुरू करने के बाद बाजार में खासकर ब्रांड की शराब की कमी दूर हो जाएगी। राज्य में फिलहाल शराब की थोक आपूर्ति का जिम्मा दो निजी कंपनियों Om Sai beverage private limited और दीक्षित वेचर्स प्राइवेट लिमिटेड के पास है। दोनों कंपनियों को 31 मार्च 2023 तक शराब की आपूर्ति करनी है। अवैध व जहरीली शराब के विरुद्ध राज्य में चलेगा व्यापक अभियान। बिहार में जहरीली शराब से 70 से अधिक लोगों की मौत और Jharkhand में हो रहे अवैध शराब के कारोबार की सूचना के बाद Jharkhand सरकार ने महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए व्यापक अभियान चलाने का निर्णय लिया है। अब अवैध व जहरीली शराब के विरुद्ध पूरे राज्य में अभियान चलेगा। इसके लिए आईजी को अभियान का नोडल अधिकारी बनाया गया। जानकारी के मुताबिक उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के निर्देश पर पुलिस मुख्यालय ने निर्णय लिया है और सभी जिलों को आदेश भी दे दिया गया है। अभियान चलाने के लिए पुलिस की स्मॉल एक्शन टीम को भी लगाया जाएगा। वहीं सैट टीम के साथ संबंधित जिले के एक इंस्पेक्टर व दो दरोगा भी रहेंगे। Ranchi में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को किया नमन। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने उनकी तस्वीर पर श्रद्धा सुमन अर्पित की। वहीं महीने के अंतिम रविवार को पीएम नरेंद्र मोदी की मन की बात सुनी। पार्टी के प्रदेश कार्यालय में तमाम वरिष्ठ नेताओं ने प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम को सुना। पीएम मोदी की मन की बात सुनने के बाद प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि आज जहां हम पूर्व प्रधानमंत्री और सुशासन के प्रणेता अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती मना रहे हैं, तो वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक भारत सर्वश्रेष्ठ भारत में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिलने पर भारत की भूमिका को रेखांकित किया है।
भाजपा मोटे अनाज की खेती को दे रही बढ़ावा। Jharkhand में भारतीय जनता पार्टी ने मोटे अनाज की खेती को बढ़ावा देने वाले सहयोगी संगठन के रूप में पहचान बनाने की योजना बनाई है। भाजपा किसानों की समस्याओं को उठाने के साथ साथ मोटे अनाज की खेती करने के फायदे के बारे में लोगों को बताएगी। भारत सरकार ने वर्ष 2023 को मिलेट वर्ष के रूप में मनाने का फैसला किया है। सरकार के इस फैसले के सहयोगी की भूमिका निभाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के किसान मोर्चा ने अन्नदाताओं के बीच एक सहयोगी संस्था के रूप में पहचान बनाने की योजना बनाई, जिसके तहत राज्य के हर प्रखंड के 10-10 गांव का चयन कर वहां के किसानों को भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के पदाधिकारी और कार्यकर्ता मोटे अनाज की खेती के फायदे बताएंगे। बिजली चोरी कराने वाले अफसर कर्मियों पर होगी कार्रवाई। जेबीवीएनएल के कमर्शियल निदेशक मनीष कुमार ने जेई और लाइनमैन को दिशा निर्देश जारी किया है। उन्होंने कहा है कि ये दोनों जेबीवीएनएल के महत्वपूर्ण कड़ी हैं। ऊर्जा मेला लगाकर उपभोक्ताओं को जागरूक करें। उन्होंने विगत कुछ महीने से राज्य में किए जा रहे बकायेदारों का लाइन डिस्कनेक्शन करने और राजस्व संग्रह में आई तेजी के लिए जेई और लाइन को बधाई दी है। उन्होंने निर्देश देते हुए कहा है कि सभी लाइनमैन लाइन का काम तय मानक सुरक्षा उपाय के साथ करें। मानक सुरक्षा उपायों की कमी से होने वाली दुर्घटना के लिए संबंधित अधिकारी जिम्मेवार होंगे। निर्देश दिया गया है कि जिस जेई और लाइनमैन के एरिया में बिजली चोरी होगी उसके लिए वे ही जिम्मेदार होंगे, उन पर कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने यह भी कहा है कि जो जेई और लाइनमैन अच्छे से काम करेंगे उन्हें 26 जनवरी को सम्मानित किया जाएगा। नए साल में वंदे भारत एक्सप्रेस से पाँच घंटे में तय कर सकेंगे हटिया से हावड़ा तक का सफर। रांची से हावड़ा सफर करने वाले यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, नए साल में वंदे भारत एक्सप्रेस रांची रेल मंडल हटिया से हावड़ा तक चल सकती है। हालांकि अभी तारीख तय नहीं की गई। रांची रेल मंडल से वंदे भारत एक्सप्रेस की सेवा कब शुरू होगी यह रेलवे बोर्ड तय करेगी। रेल अधिकारी से मिली जानकारी के अनुसार 2023 में हटिया से वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू हो सकती है। रांची रेल मंडल की ओर से सारी तैयारी पूरी हो गई है। Jharkhand में शिमला जैसा नज़ारा। रांची के कांके क्षेत्र में पारा गिरने से लगातार कनकनी बढ़ती जा रही है। पिछले साल कांके में जमकर हुई ओलावृष्टि ने लोगों को कश्मीर और शिमला की तरह बर्फबारी का एहसास कराया था। वहीं पूरे क्षेत्र में काफ़ी बर्फ जमा हो गया था। लोगों को रांची में शिमला जैसा अनुभव हो रहा था। दरअसल पश्चिमी विक्षोभ के बाद उत्तर भारत से आने वाली बर्फीली हवाओं का प्रवेश सीधे Jharkhand में हो रहा है, जिससे दिनों दिन पारा गिरता जा रहा है। दरअसल रांची के कांके क्षेत्र का पारा वैसे भी रांची शहर की तुलना में कम रहता है। बता दें, यहाँ ठंड के दिनों में पारा जीरो डिग्री तक चला जाता है और अब तापमान एक बार फिर धीरे धीरे न्यूनतम स्तर तक जाता नजर आ रहा है।
लोहरदगा में पाँच साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या। Jharkhand के लोहरदगा जिले के बगड़ू थाना क्षेत्र अंतर्गत आर्या आदिवासी टोला में शनिवार देर शाम गांव के ही एक युवक ने एक पाँच वर्षीय मासूम बच्ची की दुष्कर्म कर गला घोंटकर हत्या कर दी। घटना से आक्रोशित उग्र ग्रामीणों ने युवक की पिटाई करते हुए उसे पुलिस के हवाले कर दिया। बता दें, घटना की सूचना मिलते ही बगड़ू थाना पुलिस आर्या पहुंच आरोपी को गिरफ्तार करते हुए प्राथमिकी दर्ज कर ली है। रेबिका हत्याकांड, आठ लाख की आर्थिक मदद का आश्वासन। Jharkhand के dumka के साहिबगंज बोरियो में रेबिका पहाड़िन हत्याकांड में राजमहल लोकसभा सांसद विजय कुमार हांसदा मृतक के पैतृक गांव गोड्डा पहाड़ घर पर पहुंच और शोकाकुल परिजनों से मिलकर ढांढस बढ़ाया। उन्होंने परिजनों को सरकार के सभी प्रकार की लाभ उपलब्ध कराने का भरोसा दिलाया। साथ ही उन्होंने रेबिका पहाड़िन के कब्र पर जाकर मोमबत्ती जलाकर दिवंगत आत्मा के शांति के लिए प्रार्थना की। उन्होंने कहा है कि घटना मानवीय नहीं है और सरकार की संवेदना मृतका के परिजनों के साथ है। उन्होंने परिजनों को आश्वस्त करते हुए कहा है कि आरोपित के साथ किसी प्रकार की कोताही बरती नहीं जाएगी और कड़ी कार्रवाई होगी। फास्ट ट्रैक कोर्ट में मामला विचाराधीन है। जेईपीसी में नौकरी का अंतिम मौका। Jharkhand education project council JEPC में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए सुनहरा मौका है। इसके लिए जेईपीसी में असिस्टेंट इंजीनियर और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के पदों पर आवेदन की कल आखिरी डेट है। इच्छुक या योग्य उम्मीदवार जो इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे जेईपीसी के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया सात दिसंबर से शुरू हुई थी। दलमा में बीमार हथनी की मौत। हाथियों के लिए सुरक्षित दलमा अभ्यारण्य के माकुला कोचा में वन विभाग की निगरानी में बंधक रखे गए चंपा हथनी की बीमारी के बाद रविवार को मृत्यु हो गई। तीन दिन पहले चंपा गिर गई थी, जिसके बाद वह कोमा में चली गई थी। हथनी के कोमा में जाने के बाद वन विभाग की ओर से उसका इलाज किया जा रहा था। इलाज के क्रम में रविवार को सड़सठ वर्षीय चंपा हथनी की मृत्यु हो गई। धन्यवाद।